हेलो फ्रेंड, आज मैं नूडल्स बनाने जा रही हूँ बस दो मिनट में। मैं इसके लिए एक पैन में पानी गरम की, उसमें नमक डाली स्वाद के अनुसार। अब इसमें दो चम्मच तेल डालूँगी। अब मैंने एक पैकेट नूडल्स डालूँगी। बस इसे दो मिनट पकाना है। इसे हाथ से चेक कर लें, पूरा नहीं पकाना है, इसे आधा पकाना है। ये देखिए इस तरह से मैंने पकाई। इसका पानी मैं निकाल दी। अब मैं दूसरे पैन में तेल डालूंगी। अब मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ। मिर्च आप कम बेसी कर सकते हैं। ये बच्चे बूढ़े सब पसंद करते हैं। मैं दो ऑनियन को काट के डाली हूँ लंबा लंबा। इस तरह से काटना है। इसे एक दो बार चला लें। अब मैं इसमें कुछ सब्जी डालूंगी। अब मैं गाजर डाल रही हूँ। इसे भी एक बार चला लें। अब मैं शिमला मिर्च डाल रही हूँ। ये हरा वाला है, ये पीला, ये लाल। अब मैं पत्ता गोभी डालूंगी। इस तरह से सभी को काटना है। अब इसे भी मैं एक मिनट तक भूनूंगी। बस एक मिनट से ज़्यादा नहीं भूनना है। कलरफुल कितना अच्छा लग रहा है देखिए। अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार। नमक पहले भी डाली थी। अब मैं काली मिर्च डाल रही हूँ। इसे अच्छी तरह से मिला लें।
अब मैं नूडल्स डाल रही हूँ। ये ठंडा हो चुका है, ठंडा करके ही डालना है। अब इसमें दो चम्मच सोया सॉस डालें। अब रेड चिली सॉस डालें दो चम्मच, ग्रीन चिली सॉस दो चम्मच, विनेगर डालूंगी एक चम्मच। अब इन सभी को अच्छी तरह से मिलाएं। ये देखिए कलरफुल कितना अच्छा लग रहा है। इसे एक मिनट और पकाऊंगी। इसे अच्छी तरह से मिलाएं। मैं इसे अच्छी तरह से मिला रही हूँ। अब ये बन चला। ये देखिए सर्व करने के लिए तैयार है बिल्कुल। गरम-गरम इसे सर्व करें, खाने में टेस्टी लगता है। दोस्तों thank you.